वैलकम बैक दोस्तों आप मैंसे बहुत हो कल्वों हों कि आपका हक हो सकता है नहीं इधिर आपके फ्रैंस सहीं सब्सक्राइब कर जा देना खुरू हो कभी ना कभी Internet पे जरूर सर्च किया होगा कि व deposits up को hack किया जा सकता है कि नहीं iek हाट to hack vats up और आपको YouTube में भी बहुत वीडियो देखने होगी जिसमें बोला गया होगा कि आपका WhatsApp कैसे hack करें, के Ocol, Good method, एरा वितरा दोस्तों यएसे भी tricks होती है सच में क्या अपना WhatsApp हैक हो सकता है कि नहीं, इसको जानने के लिए आप ये वीडियो आपके तर चुरूर देखें दोस्तों, दुनिया में कोई भी ऐसी चीज नहीं है, जो हैक नहीं हो सकती WhatsApp, Facebook का ये एक प्रड़क्त है, जिसकी स्क्यूरिटी टोप लेवल की है अगर इसको हैक करना है, तो एक कम से कम हैकिंग ग्रूप होना चाहिए, और हैकिंग स्किल्स होनीचे, आप चेक इतने भी टोप लेवल के हैकर हो, तब भी आप हजार बारी सोचोगे WhatsApp को हैक करने से पहले, और आपको कुछ मिशीन भी जाइए, और इस वीडियो में जो मैं आपको ये तरीके बताऊंगा, ये तरीके आपने कभी न कभी यूट्यूब पे देखी होगे, इंटरनेट पे आपको अराम से मिल जाएंगे, दोस्तों इसमें से सबसे पहला तरीका है, using spoof mac address, दोस्तों अगर आपको इस तरीके से किसी का WhatsApp hack करना है, तो आपको उसका mac address चाहिए, victim का आपको mac address चाहिए, about setting में जाते हैं, आप उसका mac address निकाल सकते हो, और उसके बाद आप अपना phone route करके, आपने phone का mac address चेंज करोगे, उसके बाद जाकर आप उसका WhatsApp यूज क कर सकोगे, तो दोस्तों इस तरीके का use करने के लिए आपके अंदर hacking skills काफी हग तक होनी चाहिए, और एक normal user इस तरीके का use नहीं कर सकता, तो दोस्तों दूसरा तरीका है spyware apps, आपको victim के बाद में एक app install करना है, या ऐसे apps आपको भर-बर के Google पे में जाएंगे, और यह app illegal app ह होते हैं, इनका use नहीं करें तो बहतर होगा, और यह app paid और unpaid दोनों type के होते हैं, आपको क्या करना है कि अपने victim के mobile में app install करना और उसके बाद अपने phone के साथ उसको connect करना है, दोस्तों उसके बाद जब भी आपका victim WhatsApp या Facebook या कोई भी contact detail आपका victim जो भी यूज़ कर रहोग अपने phone में, उसकी सारी details आपको अपने phone में में भी जाएगी, दोस्तों यह app team viewer app की तरह ही काम करता है, बट फर की तरह है कि एक illegal app है, और illegal app होने के नाते अगर आपका victim, आपका कोई friend है, तो उसका सारा data किसी third party के पास अराम से जा सकता है, तो इस app का use नहीं करें तो आप QR code generator download करना है, WhatsApp web QR code, उसके बाद आपके phone में QR code आ जाएगा, आपको victim कमवाई लेना है उसके about setting में जाकर, उस web setting में जाकर वहाँ से आपको अपना QR code scan करना है, दोस्तों यह कोई hacking trick नहीं है, यह जश्ट एक WhatsApp का ही feature है, तांकि अगर आपके पास दो phone है और आपने दोनों फो से अपना WhatsApp चला सकते हो, तो दोस्तों, यह कोई hacking trick नहीं है, जश्ट एक feature है WhatsApp का और यह कोई illegal नहीं है, यह legal method, दोस्तों, at last हमें पता लगता है कि कि किसी का WhatsApp hack करना कोई असान काम नहीं है, आप एक single number जानकर किसी user का WhatsApp नहीं है कर सकते, ना है उसकी कोई detail है कर सकते हो, यह का बहुत ही मुश्किल है, बहुत बड़े hacking skills होनी चाहिए है इसके लिए, तो मेरे खाल से आपके सारे doubt clear होगे चुकिए होगे, अगर आपको होड कोई doubt है, आपको comment कर जिए, मैं आपको reply जरूर दूँगा, तो दोस्तों, आशा करता हूँ, आपको वीडियो पसंद आई इस चैनल को subscribe करें और साथ में notification bell को on कर लें, ताकि अगर मैं कोई भी नवी वीडियो बनाऊ तो उसकी notification आप तक सबसे पहले पहुंचे, thank you for watching guys